सुंदरवन के जंगलों में टुनटुनी नाम की एक चिड़िया रहा करती थी। वो अपने पिता बबलू कबूतर और माँ मिट्ठू तोती के साथ रहती थी। सुंदरवन एक बहुत ही गरीब जंगल हुआ करता था। परीलोक में एक परी हुआ करती थी, जिनका नाम सोना परी था। वो बड़ी ही दयालु और उदार स्वभाव की थी। उससे लोगों का दुख देखा नहीं जाता था। वो सबकी मदद करने की पूरी कोशिश करती थी। एक दिन की बात है, सोना परी रानी परी से बात कर रही थी। सोना परी कहती है,
रानी परी, मैं सोच रही हूँ सुंदरवन के जंगलों में एक ऐसा पेड़ लगाऊं जिसमें अपने आप बर्थडे केक निकल आए। यानी कि मैं एक जादुई केक का पेड़ लगाना चाहती हूँ, क्योंकि वो गांव बहुत ही गरीब है। जब वहाँ के लोग एक बार खाने के लिए भी सोचने लगते हैं तो फिर वहाँ के बच्चों का बर्थडे कैसे मना पाएंगे। इसलिए मैं उनकी मदद करना चाहती हूँ।
इस पर रानी परी कहती है,
वाह सोना परी वाह, मुझे तुम पर गर्व है। तुम एक बहुत ही अच्छी और दयालु परी हो। तुम हमेशा सबकी भलाई के लिए सोचती हो। ये उपाय तो बहुत ही अच्छा है, इससे गरीब बच्चे भी अपना जन्मदिन खुशी से मना पाएंगे।
रानी परी की इजाज़त लेकर सोना परी उस जंगल में चली जाती है और वहाँ अपने जादू से एक जादुई केक का पेड़ लगा देती है, जिसमें तरह तरह फ्लेवर के केक आ जाते हैं। टुनटुनी का बर्थडे आने ही वाला था। उसके बर्थडे के एक दिन पहले उसके पिता बबलू कबूतर उसके लिए चांदी की पायल लाते हैं।
ये लो टुनटुनी, तुम्हारे लिए चांदी का पायल, यही तुम्हारा बर्थडे का गिफ्ट होगा। बर्थडे मनाने की औकात तो हमारी नहीं है। मैं कब से सोच रहा था कि तुम्हें एक चांदी की पायल ला दूं, तो ये लो।
टुनटुनी उस पायल को देखकर बहुत खुश हो जाती है और कहती है,
माँ, पापा, मुझे बर्थडे केक की कोई ज़रूरत नहीं है, ये पायल ही मेरे लिए बहुत है। आप लोगों ने मेरे लिए इतना किया, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए मुझे।
उसी गांव में एक चोर रहा करती थी जिसका नाम लाली था। लाली बड़ी ही लालची थी और लोगों के घर में छोटी मोटी चोरी करके अपना गुजारा करती थी। वो टुनटुनी की पायल देख लेती है और खुद से कहती है,
अरे वाह, आज तक मैंने बड़ी छोटी मोटी चोरियां की है, लेकिन आज तो मुझे पहली बार चांदी के पायल चुराने का मौका मिलेगा। चलो अब इसे जल्द से जल्द चुरा लेते हैं।
रात को जब सभी सो जाते हैं तब लाली उनके घर आती है और टुनटुनी की पायल चुरा कर ले जाती है। अगले दिन टुनटुनी का बर्थडे होता है और उस दिन वो उस पायल को पहनने के लिए निकालने जाती है तो देखती है पायल तो है ही नहीं। वो जोर जोर से रोने लगती है और कहती है,
ये पायल कहाँ चला गया? इतने समय के बाद तो मुझे पायल मिला था, ये पायल कहाँ चला गया?
तभी उसकी माँ आ जाती है और कहती है,
अरे टुनटुनी, क्या हुआ, तुम क्यों रोने लगी? माँ देखो ना, मेरा पायल नहीं मिल रहा है। तुमने और पापा ने इतनी मेहनत से मेरे लिए वो पायल बनवाया था, पता नहीं किसने चोरी कर ली।
तो मिट्ठू तोती कहती है,
बेटा टुनटुनी, तुम्हें अपनी पायल का ध्यान रखना चाहिए था। हमने दिन रात मेहनत करके तुम्हारे लिए वो पायल खरीदा था। हमने अपने खाने को कम करके तुम्हारे लिए पैसे जमा किए थे। तुम इतनी गैर जिम्मेदार कैसे हो सकती हो?
तो टुनटुनी कहती है,
नहीं माँ, मैंने पायल को संभाल कर ही रखा था। हमारे गांव में एक चोर घूम रही है, मेरी सहेली ने बताया था। कुछ दिन पहले उसके घर से उसने पैसे चुरा लिए थे, लगता है उसी ने मेरे पायल भी चुरा लिए।
टुनटुनी वहां से चली जाती है और एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है।
इससे अच्छा तो मैं बर्थडे का केक ही मंगवा लेती। पायल तो चोरी हो गई, कम से कम बर्थडे अच्छे से मना पाती।
वो जिस पेड़ के नीचे बैठी थी वो कोई मामूली पेड़ नहीं था, बल्कि वो जादुई केक के पेड़ के नीचे बैठी थी। वो जादुई पेड़ टुनटुनी को रोता हुआ देखकर उससे कहता है,
अरे टुनटुनी, तुम क्यों रो रही हो? मैं जानता हूँ आज तुम्हारा जन्मदिन है। तुम मेरे पेड़ में से अपनी पसंद का कोई भी केक ले जाकर खुशी से अपना बर्थडे मनाओ।
टुनटुनी ये सब सुनकर बिल्कुल हैरान रह जाती है और डर जाती है।
अरे ये कौन बोल रहा है?
टुनटुनी, ये मैं बोल रहा हूँ। जिस पेड़ के नीचे तुम बैठी थी मैं वही पेड़ बोल रहा हूँ। मैं कोई मामूली पेड़ नहीं हूँ, मैं एक जादुई बर्थडे केक का पेड़ हूँ। मुझे यहाँ पर सोना परी ने लगाया है ताकि तुम बच्चे अपने जन्मदिन को खुशी से मना सको।
ये बातें सुनकर टुनटुनी खुश हो जाती है और रोना बंद कर देती है। फिर वो उस पेड़ में से अपना फेवरेट चॉकलेट फ्लेवर का केक लेकर अपने घर चली जाती है और अपनी माँ को सारी बातें बता देती है।
फिर वो अपना बर्थडे मनाती है और बर्थडे में अपने सभी दोस्तों और आस पड़ोस के लोगों को बुलाती है। सभी खुशी से उसका बर्थडे मनाते हैं। टुनटुनी की पड़ोसन उसकी माँ से कहती है,
अरे मिट्ठू तोती, हम लोग तो इतने गरीब हैं कि हम अपने बच्चे का जन्मदिन नहीं मना पाते। तुमने इतना अच्छा केक कहाँ से लाया? काश हम भी इतने पैसे जमा कर पाते कि अपने बच्चों का जन्मदिन खुशी से मना पाते। चाची, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये केक तो मैं जादुई पेड़ से लेकर आई हूँ।
जादुई पेड़? कौन सा जादुई पेड़?
अरे चाची, हमारे गांव में एक पेड़ है जो जादुई है, उसमें से बर्थडे केक निकलता है। वो हमारे गांव में एक परी ने लगाया है ताकि हम सभी बच्चे खुशी से अपना जन्मदिन मना सकें, क्योंकि हमारा गांव बहुत गरीब है और हम अपना जन्मदिन नहीं मना पाते, इसलिए उस परी ने वो पेड़ लगाया है।
इस बात का पता उस चोरनी को चल जाता है और वो लालच से सोचती है, क्यों ना मैं इस पेड़ को ही चुरा लूं। अगर मैंने इस पेड़ को चुरा लिया तो इसमें लगे सारे केक को शहर में बेचकर मैं तो अमीर हो जाऊंगी। ये छोटी मोटी चोरी करके कब तक गुजारा करूंगी। ये सोचकर वो चोरनी उस जादुई पेड़ के पास चली जाती है। वो उस पेड़ को काटना चाहती थी। वो कुल्हाड़ी से उस पेड़ को काटने ही वाली थी कि वहाँ टुनटुनी आ जाती है और उसे रंगे हाथों पकड़ लेती है।
तो तुम हो वो चोरनी जिसने मेरा पायल चुरा लिया। मैंने तुम्हें इसके लिए तो माफ कर दिया, लेकिन मैं इस पेड़ को किसी कीमत पर तुम्हें काटने नहीं दूंगी। ये पेड़ हम सभी बच्चों को खुशियाँ देता है। वो इस गरीब गांव के बच्चों के लिए बनाया गया है, तुम जैसी चोरनी के लिए नहीं बनाया गया।
इतना कहकर टुनटुनी जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है। उसकी आवाज़ सुनकर गांव वाले इकट्ठा हो जाते हैं।
हम सभी ने इसे चोरी करते हुए अपनी आंखों से देख लिया, अब इसे सजा मिलेगी।
उसके बाद क्या था, वो उस चोरनी को पुलिस के हवाले कर देते हैं और फिर सभी बच्चे और गांव वाले खुशी-खुशी रहने लगते हैं।